हेलो फ्रेंट्स एंड वेलकम तो दी नॉलेज अड़ा आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे अक्षेवट के बारे में तो आईए शुरू करते हैं अक्षेवट हिंदू पौराणिक कथाओं में वर्नित एक पवित्र अंजीर का पेड़ है वर्निक कथा के अनुसार एक बार रिजी मारकंडे ने भगवन विश्नुस से उनकी दैविये शक्ती को दिखाने के लिए अनुरोद किया तब नारायन ने एक ही पल में पूरी दुनिया में बार ला दी पर उस समय केवल अक्षेवट जरिस्तर के उपर देखा जा सकता था इसके अलावा जहांगिर ने अक्षेवट को उसकी जड़ो तक काट दिया और उसकी ठूट में एक लाल गर्म लोही की कुलहारी ठोग दी ताकि वट फिर से ना उगे पर फिर भी कुछ समय बाद पेड हरा भरा हो गया कहा जाता है कि राम, लक्षमर और सीता इसी पेड के नीचे विश्राम किया था वर्तमान में प्रयाग राज किले के पातालपुरी मंदिर के भीतर स्थित एक पवित्र अंजीर के पेड को प्राचीन ग्रंथों में वर्ने अक्षरवट के रूप में हूजा जाता है 2011 तक इस पेड के दर्शन के लिए प्रयाग राज किले के आयुद डीपो के कमांडेंट की अनुमती आवश्यत थी कुम्ब मेले के दौरान एक दिन के लिए ये इस्थल सभी देथियातियों के लिए खोला जाता है एक राय इस वक्ष को लेकर ये भी है कि पातालपुरी मंदिर का पेड प्रामारिक अक्षरवट नहीं है असली अक्षरवट किले के अंदर एक भूमिगत मंदिर में है 1765 में प्रयागराज की संधी के बाद जब अंग्रेजों ने प्रयागराज किले पर अधिकार कर लिया तो वे नहीं चाहते थे कि आम जंता किले के सम्वेदन शील हिस्सों तक पहुचे इसलिए मंदिर इस्थानांतरित कर दिया गया वेल्स यात्रा लेकक फैनिक पार्केस के अनुसार जिन्होंने 1831 में दोनों व्रक्ष इस्तलों का दौरा किया था जब मूल अक्षयवट कक्ष बंद कर दिया गया था तब इस्थानिय ब्रामडों ने पातालपुरी में एक बेर के पेड़ का स्टम्प स्थापित किया उन्होंने इदिये दावा किया कि मूल अक्षयवट की एक शाखा थी जो दिवारों में घुज गई थी इसके अलावा बिटिस पुष्टकाले से किले का अठारवी सतापदी का नक्षा इसकी पुष्टी करता है जहां मूल अक्षयवट का स्थान किले के केंदर में दिखाया गया है जबकि पातालपुरी मंदिर किले के बाहरी इलाके में है इसके आलावा बिहार और वारारसी में भी अक्षरवट की पूजा की जाती है तो फ्रेंड्स कैसी लगी ये वीडियो और ये जानकारी ज़रूर बताईएगा अगर ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक कर दीजेगा शेयर कर दीजेगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा मिलते हैं नेक्स वीडियो में तब तक के लिए बाइबाई एंटेक क्यार